सिवान में जमीनी विवाद में दबंगों ने दबंगई गरीब का घर तोड़ डाला जिले की पुलिस नहीं कर रही कोई कारेवाई नियाय के लिए गरीब परिवार खा रहा दरदर की ठोकर सिवान की दरूली थारशेत्र की पुनक बुजरू ग्राव में जमीनी विवाद में गरीब परिवार को गाव के दबंग तबके के लोगों ने गरीब परिवार का जबरन घर तोड़ दिया और फिर उसे जमीन को जबरन कबजा कर लिया आपको बता दी कि सिवान एस्पी अमीटेश कुमार को दिये गया अविदन में गोहर लगाते हुए कहा है कि मेरे पाड़िदार द्वारा मेरी ही घर को तोड़ कर मेरे जमीन को जबरन यहाँ लोग कबजा कर लिया है इसी जमीन को लेकर सिवान के न्याले में अभी मामला चल रहा है तब तक यह लोग हमारे परिवार को धमका कर हमारे जमीन पर जबरन कबजा कर लिया है वहीं सीमा देवी ने अपने दिये गए इस बयान में कहा है कि सुग्रीम भगत, कंचन भगत और शीपूजन भगत इन्हीं लोगों ने हमारी जमीन पर जबरन कबजा किया हुआ है इस वीडियो में आप साफ तोर पर देख सकते है कि किस तरीके से लाटी रंडो के साथ में मार पीट कर घर तोड रहे है वहीं सीमा देवी ने जिला प्रिशासन से निया की गुहार लगा रही है और सीमा देवी को अपने ही पाटिदार से जान का भी खद्रा है सीमा देवी ने जिलाते हैं परिवार वालो को यह जो गाली गलोच करती है और जान से मानने की भी धंकी दे रहे है ऐसे ही बिहार की तमाम खबरों को देखने के लिए आप देखते रहे हैं सनल लाइव न्यूज झाल झाल